तिर्थश्पर्ष का हमारा ये सफर मालवान चल परदेश के कही तिर्थों की यात्रा करते करते आज पहुंछा कुकुड़ेश्वर्तित प्राचिन तिर्थ पाश्वुनात भगवान के समय के साथ, पाश्वुनात भगवान के जीवन के साथ जुड़ा हुआ ये प्राचिन तित कलपो सुतर का भी जब वान्चन करते हैं उसमें दो प्राचिन तिर्थो की पाश्वनात बगवान के जीवन काल के दो प्राचिन तिर्थो की बाद आती है एक कलिकुंट तिर्थ और दूसरा ये कोकुडेश्वर्थ इससे भी हम इसकी प्राचिनता का अंदाजा लगा सकते हैं प्राचिन 108 पाश्वनाद भगवान के तिर्थों में भी ये शामिल ये प्राचिनते जिनाले की दुनिया की बात करे तो जब जिनाले में प्रवेश करते हैं सामने तीनों लोखों के नाथ देवादी देव परमात्मा पाश्वनाद भगवान की सुन्दर श्याम वर्नि प्रतिमा देखते ही मन को हर लेती है चित को चुरा लेती है ऐसी सुन्दर प्रतिमा सुन्दर परिकर युक्त भगवान के साथ ये पाश्मनाद भगवान बैठ है, गर्भग ग्रह के बाहर की दुनिया में हम जाए, तो यहां पर आदिनाद भगवान की संप्रतिकालिन प्राचिन प्रतिमा भी मौजुद है, दो कौसज्या प्रतिमा भी है, और पुंटिक स्वामी और गोतम स्वामी भगवान की दो जाना जाता है, जेहिन अजीनों बहुत श्रद्धा रखते हैं, कहते हैं, इनके चमतकारों के उपर किताब लिखी जाए, तो किताब के पन्ने कम पढ़ जाए, ऐसी आस्ता, ऐसी चमतकार की घटनाए बैरूसा से जुड़ी हुई है, तो यह सब हम दुनिया का भी हम इस प को पुरा तिर्थ की जानकारी देते हैं, लेकिन इसमें हम, हमारी वोइस रॉकर्डिंग अग खतम हो जाएगी, और उसके बाद संगीत की एक दुनिया शुरू होगी, और उस संगीत की दुनिया के साथ, पुरा तिर्थ को आप सपर्ष कर पाओगे, आप फिल कर पाओगे अब संवेदन मैसेज करोगे, तो चलो, एक नई दुनिया, एक संगीत की दुनिया के साथ, ये सफर, इस तिर्थ की, एक सफर की ओर हम चले, तो चले, एक नए तिर्थ शपर्ष के अनुभव की ओर तमिश्वास चो, विश्वास चो, महरा रदेनी आश चो तमिश्वास चो, विश्वास चो, आकाश चो, प्रभुवर्ण महरो आकाश चो तमिश्वास चो, विश्वास चो, आकाश चो, प्रभुवर्ण महरो आकाश चो तमिश्वास चो, विश्वास चो, महरा रदेनी आश चो मुझर दयनी दणकन्ता में प्रभुवर्ण मुझर दयनी दणकन्ता में मुझर दयनी दणकन्ता में मुझ श्वासनी सर्गंत में मारा चत्तनों चिंतन्त में मुझ आत्मनों दर्पंत में तामे श्वास छो श्वास छो आकाश छो प्रभुवर मारो आकाश छो मुझ नयन नावेश्वात में प्रभुवर मुझ नयन नावेश्वात में मुझ जीवन रत अश्वात में शोगुन तनों वेवोत में उमरो तो सर्वस्वात में तामे श्वास छो विश्वास छो आकाश छो प्रभुवर मारो आकाश छो प्रभुवर मारो आकाश छो आकाश छो तामे मोक्ष पदेनो स्पर्श छो प्रभुवर तामे मोक्ष पदेनो स्पर्श छो आनंदनू तामे पर्वचो तामे समरपण नाचो शिखन तामे समरपण नाचो शिखन मरो तामे अस्तित्व छो तामे श्वास छो विश्वास छो आकाश छो प्रभुवर मारो आखाश छो तामे समर श्वास छो विश्वास छो मारा रद नी आश छो कुकडेश्वर तिर्थ का ये नाम किस कारण से पड़ा इसके पीछे क्या रहसे था इस नाम के पीछे जब ये जानने का हम प्रयास करते है तो किसी समय दत्त नामक एक ग्रामन किसी गाव में रहता था कोड रोक से पीडित था बहुत तकलिफ में था उस रोक के कारण उसी समय वहाँ पर उस गाव में केवली भगवंद गुन सागर पदारे उनकी देशना में गया पूछा कि किस कर्म के उदे के कारण मेरी स्तिती है गुरु केवली भगवंद ने उनको समझाया उसके बाद उसने निवारन पूछा केवली भगवंद ने निवारन के रूप में नवकार महमंत्र की आरादना भी उनको बताई और उसके प्रवाव से उसका कोड रोक मिट लेकिन कर्म की संजोग ऐसे थे कि अगला भव कुकडे के रूप में यानि कि मुर्गे के रूप में हुआ और मुर्गे के रूप में जब वो जिस जगह पधा वहाँ पर एक बार विहार करते करते पाश्मनात भगवान देवादी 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 पाश्मनात भगवान और अन्यजल का त्याग के प्रभाव से साधना के प्रभाव से एक परमात्मा का मिलना फिर वो तिरियंच क्यों न हो उसके जीवन में क्या असर करता है उस मुर्गे ने भी प्रभु के प्रभाव से साधना की अन्यजल का त्याग किया और आत्म साधना करके वो जीव अगले कुमार यूगा नवस्ता में पहुंचा तब योगान्य योग प्रभू के साथ जो संबंदों के उसकी दुनिया थी प्रभू के साथ जो रुणानों बन था उसका एक दूसरा दौर शुरू होता है वापीज पाश्चुनात भगवान विहार करते करते महां पदारते हैं भग अनदर कि य्या थे कैसी उन्होंने साधना के बन प्रभाव से किसे बनारर ऑबक्ति और बड़ी के बुटा पणकी धार करते दो कुकड में एक को याद कर के कुकड़ा यानिकी पूरो भव प्लस इश्वर यानिकी इस भव कुकड़े श्वर इस कारण से तिर्थ का नाम ये कुकड़े श्वर पढ़ा तो प्रभु के साथ एक रुनानोंबन की सुन्दर घटना जब आत्मा की बनती है तो ऐसे सुन्दर तेरत का निर्मान होता है